तो खबर ग्वालियर से आपको बता रहे हैं, जहाँ पर एक मकान में भीषण आग लग गई। ग्वालियर से खबर आपको बता रहे हैं, एक मकान में भीषण आग लगी, सारा सामान जलकर खाक हो चुका है। फायर ब्रिगेड ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया है। तो वहीं ट्रांसपोर्ट नगर सुदर्शन धर्म कांटे की ये पूरी घटना है, जहाँ पर एक मकान में भीषण आग लग गई। आगजनी में सारा सामान जलकर खाक हो गया। तो वहीं फायर ब्रिगेड ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। ट्रांसपोर्ट नगर सुदर्शन धर्म कांटे की ये घटना है, जहाँ पर एक मकान में भीषण आग लग गई। तो खबर आपको ग्वालियर से बता रहे हैं, जहाँ पर एक मकान में भीषण आग लगने का मामला सामने आया है। आग में सारा सामान जलकर खाक हो चुका है। तो वहीं फायर ब्रिगेड ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। तस्वीरें आप देख रहे हैं, मकान में किस तरीके से आग लगी हुई है। लगातार यहाँ पर फायर ब्रिगेड ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। तस्वीरें आप देख रहे हैं, सुबह से शाम तक मकान में जो है आग बुझाने की कोशिश जारी रही और ऐसे में कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ संवाददाता विवेक सिंह जुड़ चुके हैं फोन लाइन पर। विवेक, आपसे जानना चाहेंगे यहाँ पर किस तरीके से पूरा मामला हुआ, कि क्या कारण बताए जा रहे हैं मकान में आग लगने के?
बिल्कुल अनन्या, मैं बता दूँ, ग्वालियर में एक ट्रांसपोर्ट नगर के सुदर्शन धर्म कांटे के पास मकान में अचानक आग लग गई। मकान के अंदर केमिकल का सामान और दवाइयों के साथ शीशी डिस्पोजल के गिलास भरे हुए थे, जिससे आग और ज्यादा भड़क गई। आसपास के मकानों को चपेट में भी लेने की आग ने कोशिश की, पर मौके पर दमकल की मदद से आग पर काबू पा लिया। अनन्या।
जी धन्यवाद विवेक हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। तो यहाँ पर बता दें आपको खबर ग्वालियर से, जहाँ पर एक मकान में भीषण आग लग गई और ऐसे में आग में सारा सामान जलकर खाक हो गया। कड़ी मशक्कत के बाद यहाँ पर फायर ब्रिगेड की टीम ने आग पर काबू पाया। तो वहीं आपको बता दें कि आगजनी में सारा सामान जलकर खाक हो गया। तो बता दें आपको ग्वालियर से खबर बता रहे हैं आपको, तस्वीरें आप देख रहे हैं किस तरीके से मकान में से धुआँ निकल रहा है और ऐसे में सुबह से लेकर रात तक फायर ब्रिगेड की टीम लगातार यहाँ पर मशक्कत करती रही और ऐसे में तमाम कोशिशों के बाद आखिरकार आग पर काबू पाया गया। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं।